हेलो बच्चों, मैं Deependra Singh आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Radhey Study Hub में स्वागत करता हूं। आप सभी जो क्लास ट्वेल्थ के बच्चे हैं वो पढ़ रहे थे न्यूमेरिकल कुमार मित्तल की बुक से। जो हम लोगों ने जो न्यूमेरिकल थे वो हम लोगों ने वैद्युत विभव तक कंप्लीट कर लिया था, लेसन थर्ड तक। आज हम लोग पढ़ेंगे लेसन फोर्थ से। तो जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उन सभी से रिक्वेस्ट है वो सभी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दें। देखिए question number first, first number question आपसे कह रहा है पारे की सत्ताईस एक समान बूंदों में प्रत्येक को दस वोल्ट के विभव तक आवेशित किया जाता है। तो ए पारे की एक समान जो बूंदों की संख्या है वो कितनी है, सत्ताईस। प्रत्येक बूंद पर विभव कितना है, दस वोल्ट। अब आपसे कह क्या रहा है कि इन सभी को मिलाकर एक बड़ी बूंद बनाई जाती है, उस बड़ी बूंद का विभव ज्ञात कीजिए। तो देखो कैसे करेंगे हम लोग। हम लोग मानेंगे, माना छोटी बूंद की त्रिज्या, छोटी बूंदों की त्रिज्या प्रत्येक एक समान है तो सबकी त्रिज्या क्या होगी, समान होगी। और बड़ी बूंद की जो त्रिज्या लेंगे, बड़ी बूंद की त्रिज्या, बूंद की त्रिज्या ये हम लोग ले लेंगे कैपिटल आर। अब देखो इन सत्ताईस छोटी बूंदों से क्या हुई है, एक बड़ी बूंद बनी है। तो इन सत्ताईस छोटी बूंदों का जो आयतन होगा वो एक बड़ी बूंद के आयतन के बराबर होगा। तो लिखेंगे बड़ी बूंद का आयतन, बड़ी बूंद का आयतन बराबर सत्ताईस छोटी बूंदों का आयतन, सत्ताईस छोटी बूंदों का आयतन। अब देखो ध्यान दीजिए इधर, बड़ी बूंद का आयतन जो होगा वो होगा चार बटे तीन, बूंद होती है गोलाकार माना जाता है, तो चार बटे तीन पाई आर क्यूब, इसकी त्रिज्या कैपिटल आर, और इक्वल में इसकी लेंगे तो सत्ताईस और इसका आयतन लेंगे तो चार बटे तीन पाई स्मॉल आर क्यूब. चार बटे तीन पाई से चार बटे तीन पाई कैंसिल हो गया। इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, ये आर क्यूब इक्वल ये हो जाएगा थ्री are का होल क्यूब, थ्री का क्यूब सत्ताईस और इस आर का क्यूब हो जाएगा आर क्यूब. अब जब क्यूब रूट लेंगे हम लोग तो जो क्यूब रूट आएगा वो क्यूब रूट हो जाएगा आर इक्वल थ्री आर, ये आ गया इसका क्यूब रूट, थ्री आर हो गया। अब ये तो आ गया दोनों की त्रिज्याओं में संबंध।
अब देखो हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए, चाहिए बड़ी बूंद का आयतन, बड़ी बूंद पर विभव, बड़ी बूंद पर विभव। तो विभव बराबर जो होता है वो होता है आवेश अपॉन विधारिता। आवेश जब निकालेंगे तो आवेश कह रहा है, तो आवेश जब निकालेंगे तो इस पर जो आवेश होगा, बड़ी बूंद पर आवेश, वो होगा सत्ताईस इंटू एक छोटी बूंद पर आवेश, एक छोटी बूंद पर आवेश। और धारिता जो होगी वो धारिता होगी चार बटे तीन, गोले की जो धारिता का फार्मूला होता है चार बटे तीन, ए, sorry four pi epsilon zero R. तो इसकी बड़ी बूंद, ये कह रहा है बड़ी बूंद, तो बड़ी बूंद की धारिता लेंगे तो कैपिटल आर ले लेंगे त्रिज्या। अब इसमें देखिए, इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे इसके आगे तो देखेंगे क्या कि ये हो गया इक्वल आवेश। देखो इसमें फार्मूले दो लग रहे हैं, ध्यान समझिएगा। सी बराबर एक तो लग रहा है क्यू अपॉन we वाला, और एक लग रहा है गोले, गोले की धारिता सी बराबर four pi epsilon zero R. तो आवेश का लगा दिया कि सत्ताईस बड़ी बूंद का जो आवेश होगा वो सत्ताईस इंटू एक छोटी बूंद पर आवेश, और नीचे धारिता का फार्मूला लगा दिया। तो ये जब रखेंगे सत्ताईस इंटू, अच्छा यहाँ से हम लोग आवेश निकालें तो क्या होगा, सी इंटू we होगा, सी इंटू we. तो सी क्या होगी, सी मतलब आवेश बराबर होगा एक छोटी बूंद की धारिता, छोटी बूंद की धारिता इंटू, दो सवाल थोड़ा जटिल है, शुरुआत के आपको लग रहे होंगे जटिल नहीं है, बस आपको समझने में थोड़ा लग रहे होंगे लेंदी है। इसके बाद जो दो के बाद जो क्वेश्चन आएंगे वो बहुत ही इजी आएंगे। छोटी बूंद की धारिता और इंटू सी इंटू क्या होगा, यहाँ से क्यू से सी इंटू we, we मतलब एक छोटी बूंद पर विभव, एक छोटी बूंद पर विभव अपॉन निकालेंगे, ये दे रहा है four pi epsilon zero into capital R. अच्छा इसके बाद अब इनकी वैल्यू रखना चालू करेंगे। सत्ताईस इंटू एक छोटी बूंद की धारिता, तो गोले की धारिता four pi epsilon zero R. अब यहाँ पे बड़ी बूंद का भी लिया, धारिता लिया था तो बड़ी बूंद की त्रिज्या, छोटी बूंद की कह रहा है तो छोटी बूंद की त्रिज्या, तो हो जाएगा four pi epsilon zero into small R. फिर कह रहा है एक छोटी बूंद पर विभव, तो एक छोटी बूंद पर विभव आपको कितना दे रहा था, दस वोल्ट, तो यहाँ पे रख देंगे दस अपॉन इसका मान four pi epsilon zero into capital R, और कैपिटल आर बराबर कितने के था, थ्री इंटू स्मॉल are, तो थ्री are.
अच्छा, फोर पाई एप्सिलॉन जीरो से फोर पाई एप्सिलॉन जीरो cut गया, स्मॉल are से स्मॉल are cut गया, तीन से काटेंगे तीन नवा सत्ताईस आएगा, नौ का दस में गुणा करेंगे कितना आ जाएगा, नब्बे वोल्ट। ये हो गया इस क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, जिस बच्चे को अभी समझ में थोड़ा कम आया हो तो क्या करेंगे, उसको बैक करके दोबारा से इस वीडियो को देख लेंगे, जिससे उनका डाउट क्लियर हो जाएगा। फिर भी कोई दिक्कत है तो कमेंट्स करके हमें बताएं, इस क्वेश्चन को फिर से अलग से सॉल्व करके आपको बताएंगे। देखो सेकेंड नंबर क्वेश्चन देखिए, आपसे कह रहा है अशुद्ध जल की चौंसठ छोटी बूंदें, प्रत्येक की त्रिज्या दे रहा है जीरो पॉइंट वन मिलीमीटर। तो छोटी बूंदों की संख्या हो गई चौंसठ, प्रत्येक की त्रिज्या हो गई जीरो पॉइंट वन मिलीमीटर। इसको हम लोग क्या करेंगे, मीटर में बदलेंगे तो लिखेंगे zero point one into ten की पावर माइनस थ्री मीटर। मिलीमीटर को मीटर बदल दिया। इसके बाद आपसे कह रहा है कि आवेश दे रहा है दो बटे तीन गुणा दस आते माइनस बारह कूलम। कह रहा है मिलकर एक बड़ी बूंद बनाती है, बड़ी बूंद पर विभव ज्ञात कीजिए। अब आपसे पूछ रहा है बड़ी बूंद पर विभव निकालना है, तो देखो बड़ी बूंद पर विभव पहले तो निकाल लो त्रिज्याओं में संबंध। तो हमने माना, हमने मान लिया बड़ी बूंद की जो त्रिज्या है, बड़ी बूंद की त्रिज्या, बड़ी बूंद की त्रिज्या हमने मान ली कैपिटल आर। अब इसके बाद देखो क्या कह रहा है, बड़ी बूंद की त्रिज्या हो गई कैपिटल आर। अब देखो जो ये चौंसठ बूंदें हैं इनसे मिलकर एक बड़ी बूंद बनी है, तो इन चौंसठ इस बड़ी बूंद का जो आयतन होगा, बड़ी बूंद का आयतन वो किसके बराबर होगा, इन चौंसठ बूंदों छोटी बूंदों के आयतन के बराबर होगा, क्योंकि चौंसठ छोटी बूंदों से मिलकर बना है। तो निकालेंगे बराबर चौंसठ छोटी बूंदों का आयतन, छोटी बूंदों का आयतन। इसके बाद देखिए जो एक ये बड़ी बूंद का जो आयतन है वो आपको कितना आयतन निकालेंगे तो लगेंगे चार बटे तीन पाई आर क्यूब. आर इसका कितना दे रहा है कैपिटल आर, चौंसठ इंटू छोटी बूंद का एक छोटी बूंद का आयतन कितना होगा चार बटे तीन पाई स्मॉल आर क्यूब. चार बटे तीन से चार बटे तीन पाई आपका क्या हुआ, कैंसिल हो गया। अब इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये आर क्यूब इक्वल जो है वो आएगा कितना, फोर are का होल क्यूब, चार का क्यूब चौंसठ और आर का क्यूब हो जाएगा ये, दोनों के क्यूब हट गए तो आर इक्वल कितने के आ जाएगा, फोर स्मॉल are के, ये आ गया आपका। इसके बाद देखिए, इसके बाद हम लोग निकालेंगे जब ये त्रिज्या आ गई, अब आपसे पूछ क्या रहा था, कह रहा था बड़ी बूंद पर विभव ज्ञात कीजिए। तो बड़ी बूंद पर विभव, देखो विभव बराबर आपको बचा चुके हैं क्या होता है, आवेश अपॉन धारिता, आवेश अपॉन धारिता के। तो कह रहा है बड़ी बूंद पर विभव, बड़ी बूंद पर विभव, जब बड़ी बूंद पर विभव हम लोग V निकालेंगे तो विभव क्या होता है, Q upon C, बड़ी बूंद पर आवेश अपॉन बड़ी बूंद का की धारिता। बड़ी बूंद पर जो आवेश होगा वो कितने होगा, चौंसठ छोटी बूंदों के आवेश के बराबर होगा। और इसकी जो धारिता होगी बड़ी बूंद की वो हो गई जाएगी four pi epsilon zero into capital R, ये बता चुके हैं गोले की धारिता। अब V equal चौंसठ इंटू क्यू, और Q का मान दे रहा था दो बटे तीन इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व। अच्छा नीचे दे रहा है फोर पाई एप्सिलॉन जीरो आपको। कैपिटल और कैपिटल आर बराबर कितने क्या आया है, फोर स्मॉल are के, फोर इंटू स्मॉल are के। अब देखिए V equal one upon four pi epsilon zero पीछे पड़ चुके होता है नाइन इंटू टेन की पावर नाइन, ये दे रहा है चौंसठ गुणा ये दे रहा है दो, ये हो गया टेन की पावर माइनस के twelve upon four pi epsilon zero हट गया, उसकी जगह ये आ गया थ्री इंटू फोर are, ये क्या था four pi epsilon zero capital R की जगह ये, और ये वाला तीन था, तो ये तीन गुणा फोर गुणा आर, स्मॉल are का मान रखेंगे कितना दे रहा है zero point one into ten की पावर माइनस थ्री, दशमलव एक काट देंगे तो एक ऊपर जीरो बढ़ जाएगा, चार से काटेंगे सोलह चौको चौंसठ, तीन से काटेंगे तीन तिरिक नौ, इनका आपस में अब मल्टीप्लाई कर लो। तो जब आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो सोलह तिया अड़तालीस और अड़तालीस दूनी कितने हो गए छियानवे, तो ये तो हो गया आपका नाइन्टी सिक्स, और एक ये जीरो था तो ये हो गया जीरो। अब ये दस की घाते तीन ऊपर जाएगी माइनस की, माइनस की तीन जब ऊपर जाएगा क्या आएगा, हो जाएगा प्लस के तीन, तो नौ में ये प्लस तीन जोड़ेंगे, नौ तीन बारह, ऊपर प्लस के बारह ये माइनस के बारह, तो ये तीनों कट गए। समझ में आया? ये माइनस तीन ऊपर जाएगा प्लस के तीन, तो प्लस के तीन और प्लस के नौ, नौ तीन बारह और ये माइनस के बारह कट गए, तो इतना आपका आंसर आ गया नौ सौ साठ वोल्ट। ये आपके इस क्वेश्चन का आंसर है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। आपसे कह रहा है पच्चीस माइक्रोफैराड धारिता के संधारित्र, तो संधारित्र की आपको धारिता दे रहा है कितनी, पच्चीस माइक्रोफैराड। पच्चीस माइक्रोफैराड को अब तो लोग क्या करेंगे, सबसे पहले फैराड में बदलेंगे, तो माइक्रो को फैराड में बदलेंगे तो टेन की पावर माइनस सिक्स का गुणा कर देंगे। अब आपसे कह रहा है दो सौ पचास वोल्ट का विभवांतर है, आपसे पूछ रहा है कि उसकी प्लेटों पर कितना आवेश होगा, तो आपको आवेश निकालना है। आवेश, आवेश Q बराबर होता है C इंटू we, तो Q equal C, C का मान रखेंगे दे रहा है पच्चीस गुणा दस की घात माइनस छः, और V, V की जगह रखेंगे दो सौ पचास, पच्चीस का पच्चीस में गुणा करेंगे आएगा छः सौ पच्चीस, एक इससे घात कम कर देंगे, दस की घाते बचेगा माइनस के पाँच, यहाँ दशमलव मानेंगे होता है तो जब दशमलव का ही ना दिया हो तो यहाँ लेते हैं एक दो, दो अंक इस तरफ आ गए, आ जाएगा six point two five into ten की पावर। इधर आते हैं घात का में होती है माइनस प्लस में, तो दो घातें प्लस की हो गई तो दो इसमें कम कर देंगे तो बचेगा तीन। इतने आवेश का मात्रक होता है कूलाम, तो इतने कूलाम आ गया इसका आंसर। जो क्वेश्चन नंबर देखिए फोर, फोर नंबर कह रहा है सौ पीको फैरड का संधारित्र, तो संधारित्र की जो धारिता दे रहा है सौ पीको फैरड दे रहा है, पीको फैरड को हम लोग फैरड में बदलेंगे तो टेन की पावर माइनस बारह का गुणा कर देंगे। कह रहा है सौ वोल्ट तक आवेशित किया जाता है तो विभव जो हो गया सौ वोल्ट हो गया। आपसे पूछ रहा है आवेश का मान ज्ञात कीजिए, तो आवेश क्यू बराबर निकालेंगे सी इंटू we. Formula वही चल रहा है सी बराबर क्यू अपॉन we से, कभी क्यू पूछेगा, कभी वी पूछेगा, कभी सी पूछेगा। तो देखो इससे लगाएंगे अगर हम लोग क्यू का, तो क्यू बराबर क्या हो जाएगा, इसका इधर गुणा हो जाएगा सी इंटू we. सी का मान रखेंगे और वी का मान रखेंगे, तो जब हम लोग सी का मान रखेंगे तो सी का मान दे रहा है हंड्रेड इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व और वी का मान दे रहा है हंड्रेड, इसका मतलब दस की घातें दो, इसका मतलब दस की घातें दो, तो दस की घातें प्लस के चार, प्लस के चार इसमें कम करेंगे क्या बचेगा, दस की घातें माइनस आठ कूलाम। ये हो गया इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर फाइव में आपसे कह रहा है एक संधारित्र को एक हज़ार वोल्ट तक आवेशित किया जाता है, तो विभव क्या हो गया एक हज़ार वोल्ट, और आवेशित करने में जो आवेश को अवशोषित करता है वो कितना करता है दो माइक्रो कूलाम, तो आवेश निकाल लेंगे दो माइक्रो कूलाम को कूलाम में बदलेंगे तो दस की आते माइनस छः का गुणा कर देंगे। कह रहा संधारित्र की धारिता निकालिए, तो संधारित्र की धारिता सी बराबर क्या होता है क्यू अपॉन we, formula लगा देंगे क्यू अपॉन we. Q का मान रखेंगे हम लोग, क्यू बराबर आपको कितना दे रहा है, क्यू बराबर दे रहा है आपको टू इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स और ये दे रहा है एक हज़ार, एक हज़ार का मतलब दस की घाते माइनस तीन, ए सॉरी प्लस तीन, प्लस तीन ऊपर जाएगा दस की घाते हो जाएगा माइनस तीन, तो माइनस छः था माइनस तीन और हो गया तो क्या आ जाएगा टू इंटू टेन की पावर माइनस नाइन। इतने धारिता कह रहा है और धारिता का मात्रक होता है फैरड या कैपिटल एफ भी लिख सकते हैं। सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स में कह रहा है एक समांतर प्लेट संधारित्र को पाँच सौ वोल्ट तक आवेशित किया जाता है, तो आपको विभव जो दे रहा है वो दे रहा है पाँच सौ वोल्ट, ये हो गया विभव we one. इसके बाद आपसे कह रहा है अब इसकी प्लेटों की बीच की दूरी को घटाकर आधा कर दिया जाए तो संधारित्र के नए विभवांतर की गणना कीजिए। तो देखो एक चीज़ समझने की कोशिश करेंगे कि समांतर प्लेट संधारित्र की जो धारिता होती है, संधारित्र की धारिता संधारित्र की धारिता C बराबर होता है K A epsilon naught upon D. तो इससे अगर देखें तो C proportional to क्या आ रहा है, वन अपॉन डी के। इसका मतलब क्या है कि अगर धारिता बढ़ेगी, अब यह ऐसे ही ले लो, C बराबर इतना आ गया प्रारंभ में, माना पहले ये थी जहाँ पे ए क्षेत्रफल है, डी प्लेटों के बीच की दूरी है। अब ये तो आ गया आपका इतना। अब इसके बाद देखो आवेश आपको उतना ही दिया गया है, माना आवेश, माना आवेश जो है वो आपका वही है, Q है। तो देखो विभव V बराबर जो V1 बराबर था 500 वोल्ट, V बराबर होता है C Q upon C one, Q upon C one बराबर 500। इससे अगर हम लोग देखें Q की जगह पे Q रखेंगे, C1 की जगह पे रखेंगे K A epsilon naught upon D equal 500, ये इधर चला जाएगा तो हो जाएगा Q D upon K A epsilon naught बराबर 500। ये आ गया विभव का मान। अब देखिए यदि क्या कह रहा है, यदि दूरी प्लेटों के बीच की दूरी क्या की जाए, आधी कर दी जाए। यदि प्लेटों के बीच की दूरी, प्लेटों के बीच की दूरी कह रहा है डी बाई टू कर दे, तो विभव पूछ रहा है, तब विभव, विभव we two equal, बस डी की जगह पे हम लोगों को क्या रखना है, डी बाई टू रखना है। तो ये हो जाएगा Q D by two, two नीचे लिख लिया, ये दे रहा है के ए एप्सिलॉन not, ठीक है। अब इसके बाद we to जो आएगा, इस दो को अलग कर दीजिए, इंटू में लिख सकते हैं Q D upon K A epsilon naught. तो V two equal one upon two, और ये पूरा का पूरा किसके बराबर दे रहा है, 500 के बराबर दे रहा है। तो इस पूरे की जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, 500। दो से इसको काट देंगे तो we two equal क्या आ जाएगा, 250 वोल्ट। अब जो है प्लेटों की दूरी को आधा करने पर विभवांतर जो है वो कितना बचेगा, 250 वोल्ट बचेगा। तो देखिए सेवन नंबर क्वेश्चन कह रहा है एक धातु के गोले को जिसकी त्रिज्या एक सेंटीमीटर है, तो गोले की त्रिज्या दे रहा है एक सेंटीमीटर, इसको मीटर बदलेंगे तो लिख देंगे वन इंटू टेन की पावर माइनस दो मीटर। एक कूलाम आवेश देने पे कितना विभव होगा, तो आपसे विभव पूछ रहा है, विभव, और विभव V बराबर आपको पता है होता है Q upon C।
तो देखिए अब वी क्यू का मान तो कोई दिक्कत नहीं, आपको दे रहा है एक कूलाम। सी, सी कह रहा है गोला है तो गोले की जो धारिता त्रिज्या होती है वो होती है four pi epsilon zero into R, ये होती है। अच्छा one upon four pi epsilon zero का मान जो होता है वो कितना होता है, नाइन इंटू टेन की पावर नाइन। नीचे क्या दे रहा है, आर दे रहा है और आर का मान दे रहा है वन इंटू टेन की पावर माइनस टू। ये माइनस टू ऊपर जाएगा क्या हो जाएगा, प्लस के टू, तो ये nine point zero into ten की पावर, ये माइनस दो ऊपर गया प्लस के दो हो गया, तो नौ और दो क्या हो जाएंगे ग्यारह, इतने वोल्ट। ये आ गया क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर। तो एट नंबर क्वेश्चन देखिए कह रहा है पृथ्वी को one point two eight into ten की पावर फोर किलोमीटर व्यास का गोलाकार चालक मानकर, तो व्यास हो गया इतना। अब इससे निकालेंगे त्रिज्या, कह रहा है धारिता की गणना करना है, तो इससे जब हम लोग त्रिज्या निकालेंगे तो त्रिज्या जो होता है वो होता है व्यास का आधा, तो व्यास बटे दो, तो आर इक्वल व्यास की जगह रखेंगे one point two eight into ten की पावर फोर, किलोमीटर को मीटर बदल देंगे तो टेन की पावर थ्री, एक हज़ार मीटर होते हैं और नीचे दे रहा है दो, दो से अच्छा इसको डिवाइड करेंगे, एक में तो भाग जाएगा नहीं तो जीरो दशमलव बारह हो गया, दो छंका बारह, दो चौको आठ इंटू टेन की पावर चार तीन हो गया सात, इतने मीटर। ये आ गई आपकी त्रिज्या पृथ्वी की। अब कह रहा है आपसे धारिता की गणना कीजिए, तो निकालेंगे धारिता, वो भी किसकी है, पृथ्वी की धारिता की धारिता सी बराबर, अब पृथ्वी की धारिता सी का गोले का फार्मूला होता है one four pi epsilon zero into R, ये होता है गोलाकार माना गया चालक। तो देखो आपने पढ़ा है कि one upon four pi epsilon zero बराबर पढ़ा है नाइन इंटू टेन की पावर नाइन। अच्छा इसका उल्टा करेंगे तो फोर पाई एप्सिलॉन जीरो, इसका उल्टा करेंगे तो one upon nine into ten की पावर नाइन, मतलब इतने की जगह इतने पूरे की जगह लिख सकते हैं one upon nine into ten की पावर नाइन। आर कह रहा है आर की जगह रखेंगे zero point six four into ten की पावर सेवन। अच्छा नौ से इसमें डिवाइड करेंगे, जीरो भाग जाएगा नहीं, जीरो दशमलव छः में नहीं भाग जाएगा जीरो, नौ से डिवाइड करेंगे चौंसठ को तो नौ सत्त तिरसठ, बचेंगे कितने चौंसठ में तिरसठ चले गए, बचेगा एक, मतलब दस हो गया, फिर नौ एकम नौ, फिर नौ एकम नौ, इस प्रकार आ जाएगा इंटू टेन की पावर। अच्छा ये प्लस के साथ था, ये प्लस का नाइन ऊपर जाएगा तो हो जाएगा माइनस के नाइन, तो ये आ जाएगा। अब इसको भी दो अंक इस तरफ ले जाओ तो दो और नाइन, या ऐसे कर सकते हैं zero point zero seven one one into ten की पावर नौ में सात जाएंगे, कितने बचेंगे, माइनस के बचेगा दो। अच्छा एक दो तीन चार, चार अंक उस तरफ चले जाओ तो हो जाएगा सात सौ ग्यारह गुणा दस की घाते, चार अंक उस तरफ गए तो चार घाते माइनस की, माइनस दो पहले से था, माइनस चार और तो छः हो गया, इतने फैरड आ गया। और यदि हम क्या करें, टेन की पावर माइनस सिक्स फैरड इतने पूरे को हटा दें तो ये बन जाएगा माइक्रोफैरड, तो सात सौ ग्यारह माइक्रोफैरड इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन में कह रहा है जीरो पॉइंट नाइन मीटर त्रिज्या के एक धनावेशित गोले पर विभव जो है नौ सौ साठ वोल्ट तक आवेशित किया जाता है, गोले में इलेक्ट्रॉनों की कमी ज्ञात कीजिए। तो देखो इलेक्ट्रॉनों की कमी पूछ रहा है, तो इलेक्ट्रॉन कैसे निकलते हैं, आवेश पता हो इलेक्ट्रॉन निकालोगे। अच्छा आवेश बराबर क्या होता है, अगर आवेश की बात करें, आवेश क्यू बराबर, क्यू बराबर होता है, क्यू बराबर होता है सी इंटू we. अच्छा क्यू बराबर ही होता है एन इंटू ई, एन क्या है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या, ई क्या है, एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश, सी क्या होता है, होता है four pi epsilon zero into R, और वी का मान दे रहा है नौ सौ साठ। अच्छा एन तो आपको पता नहीं है, ई आपको पता है होता है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन। अच्छा इसका मान होता है one upon nine into ten की पावर नाइन, ये फोर पाई एप्सिलॉन जीरो इतने का हो गया। अच्छा आर आपको दे रहा है जीरो पॉइंट नाइन और ये हो गया नौ सौ साठ। अच्छा ये दशमलव इस दशमलव से कट जाएगा, नाइन से ये नाइन कट गया, सोलह से काटेंगे सोलह छक्का छियानवे साठ आ गया। तो एन इक्वल ये आएगा, इसको अगर नीचे लाएंगे तो ये काय का हो जाएगा, ये ऊपर साठ टेन की पावर नाइन, ये इधर भाग में है तो इधर जाएगा गुणा में हो जाएगा, गुणा में घातें जुड़ती हैं तो नौ में ये माइनस उन्नीस जोड़ेंगे तो बचेगा माइनस दस, ऊपर जाएगा प्लस के दस, तो साठ गुणा दस की घातें प्लस के दस, एक जीरो मतलब एक घात प्लस की, एक घात प्लस की कर देंगे तो क्या आ जाएगा दस की घातें ग्यारह, इतने इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी। ये आ गया आंसर। देखिए ten number question, question number दस आपसे कह रहा है, कह रहा है सौ वोल्ट बैटरी द्वारा नौ सौ पीको फैरड धारिता वाले, तो सौ वोल्ट का विभव हो गया और धारिता हो गई नौ सौ पीको फैरड। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, फैरड में बदलेंगे, तो जब फैरड में बदलेंगे तो इसको हो जाएगा नौ सौ गुणा दस की घाते माइनस बारह फैरड।
कह रहा है इसमें संधारित्र में कितनी स्थितिज ऊर्जा संचित होगी, तो आपसे स्थितिज ऊर्जा पूछ रहा है तो निकालेंगे जब स्थितिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा U बराबर फार्मूला होता है हाफ सी वी स्क्वायर। अच्छा, एक बटे दो सी का मान आपको दे रहा है नाइन हंड्रेड इंटू टेन की पावर माइनस के ट्वेल्व, ठीक है। वी का मान आपको दे रहा है सौ स्क्वायर कह रहा है तो दो बार स्क्वायर लगा दो, दो बार गुणा कर देंगे, स्क्वायर कह रहा है तो इसका दो बार गुणा होगा सौ का। दो से छः इसको काटेंगे तो आएगा चार सौ पचास। एक दो तीन चार पाँच और एक दशमलव यहाँ ले आएंगे तो छः, फोर पॉइंट फाइव, छः इसमें प्लस के कम कर देंगे, दस की घाते माइनस बारह में प्लस के छः, तो बचेगा four point five into ten की पावर माइनस सिक्स जूल। ये आ गया आपका इस क्वेश्चन का आंसर। इस प्रकार क्वेश्चन नंबर टेन आपके कंप्लीट हुए। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। वीडियो को लाइक जरूर कर देना और शेयर भी कर दें। राधे राधे।